Hello students, welcome to Chemical Science और बच्चों, आज ही class में हम लोग discuss करने वाले हैं कुछ numericals ठीक है? last class में भी हमने कुछ numericals भी discuss किये थे ठीक है? तो उसमें कुछ रह गए हैं, तो चलिए, तो ये जो numericals हम कर रहे हैं बच्चों ये previous years में आए वे हैं, different different universities में ठीक है? तो एक बाल एटलिस आप इनको ट्राइज रूल करेंगे ओके चलिए तो एक कुश्चन लिखते हैं अमोनिया फॉर्मेशन दे रखा है बच्चो ठीक है अमोनिया का फॉर्मेशन हो रहा है N2 प्लस 3H2 गेबस ट्वाइस ओफ NH3 ठीक है यह रियक्षन होती है पता है आपको अब इसमें हमें दे रखा है नाइट्रोजन के घटने की दर दे रखी है बच्चो ठीक है क्या दे रखा है नाइट्रोजन के घटने की दर क्या दे रखी है 2 मोल पर लीटर पर मिनिट ठीक है अब आप से आप पूछ रहा है पहले तो आप अभी क्रिया का वेग बता हिए Katha भी के लिग गर्त करें तूसरी बात ना इटो ने घटने के दोने रखिया और इन दोरों कहीं पूछ रहा है H2 के घटने की दर घटना मतलब विलूप तो हो न H2 के घटने की दर दे रखी है और तीसी चीज़ दे पूछी है आप से क्या NS3 के बनने की दर के बनने की दर ये तीन चीज़ें दे रखी हैं ठीक है तीन चीज़ें पूछ रहे हैं और दे रखी है आपको क्या नाय टूरे घटने की दर दे रखी है तो बताओ कर सकते हो कि इसको आप कर लो कि इतना कुछ ऐसा है नि तो सबसे पहली बात उससे आप से पूछा है कि भई ऐसा करो अभिकरिय का वेग ज्यात करो तो आप अभिकरिय का वेग निकालो कैसे निकालो गया बताओ पताया है यह है अभिकरिय की दर कैसे निकलेगी minus delta concentration of N2 upon delta T ठेक है equals to minus 1 by 3 delta concentration of H2 upon delta T और वो दे रखा है plus 1 by 2 delta concentration of NH3 upon delta T यह देखो सही बात है क्या ऐसा ही दे रखा है यह पूछ रहा है आपसे ठीक है तो अभिकरिया की दर कैसे निकलेगी देखो यह आपका अभिकरिया की दर का equation हो गया किसी से भी निकाल लो जो आपको answer दे रखा जैसे आपको यहाँ पर दे रखा नाइटर में घटने की दर यह दे रखिये ना इससे आप यही तो निकालना है आपको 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 निकाल सकते हो राम से निकल गया कितना है दो मोल पर लिटर है यही तो है नहीं समझ माया चलो मैं बताता हूं करके यह आपको दे रखा नाइटर मानना पड़े पक्का है कि इससे निकलेगी और तो कोई आपके पास तो कैसे निकलेगी बताइए माइनस डेल्टा कंसेंट्रेशन अफ एन्टू अपॉन डेल्टा टी इकोल सु कितना है टू मोल पर लिटर पर मिनट बस थोड़ा चीन यह कर सकते होगी पर मिनट को छोड़के सेकंड में निकाल लो तो पर मिनट को नीचे लेआँगो तो पर मिनट ऐसे हो जाएगा अब आपका दिल कर रहा है कि नहीं सर मैं तो सेकेंड में निकालूंगा तो निकालो जी कोई दिक्कत नहीं 2 मोल पर लिटरrics मिनट को सेकंड में चेंज कर लो क्या आया का 60 second इतना समझ माया ओके अब क्या होगा इसको cancel out कर तो क्या होगा है 1 upon 30 mole liter inverse second inverse देख लो जी बोलो ऐसा ही कुछ आएगा पक्का ठीक है जी एक चीज तो तुमारा निकल के आ गया ठीक है अब वो आप से इसके अलावा क्या पूछ रहा है वो पूछ रहा है क्या H2 के घटने की दर कोई बात नहीं एक का अंसर निकल गया तो बाकी तो निकली जाते है पता ही है आपको हटा दो इसको ठीक है इसको हटा दें फिर इसको हटा दो कितना आ रहा है यह यादा खना ठीक है 1 upon 30 mole per liter per second आ गया अब आपसे दूसरी बात पूछी गई है क्या hydrogen के घटने की दर आपको यह वाला data आपके पास है ध्यान से सुनो भई यह आपके पास है यह आपसे पूछ रहा है इन दोनों को relate कर लो ठीक है तो दूसरा वाला answer आजएगा बच्चों क्या hydrogen के घटने की दर कैसे निकलेगी minus 1 by 3 delta concentration of h2 upon delta t इसके साथ ले लो equal to minus delta concentration of n2 upon delta t अब आपसे सिर्फ यह चीज पूछी गई है minus के साथ घटने की दर तो 3 को वहाँ cross multiply में भेज़ दिंगे तो क्या हैगा minus delta h2 delta t equals to 3 minus delta concentration of n2 upon delta t ठीक है तो क्या जाएगा minus 3 multiplied by this यह कितना है था 1 upon 30 है था साथ है ना क्या जाएगा 1 upon 30 mole liter inverse second inverse क्या जाएगा 1 upon 3 to 10 times कर जाएगा minus की जरुवत नहीं है आपको समझ में आगया minus क्यों रखा है क्या जाएगा 1 upon 10 mole clear कोई दिक्कत तो नहीं है ठीक है हटाएगे इसको एक चीज़ा आप दूसरा आणसर आगया हाइड जोने घटने की दर अब तीसरा बार इस वीडियो को पॉस्ट करें और खुद से ट्राई करें ammonia के बनने की दर very good do fast ठीक है चली तो अब हमारा final question जो है इसका final part ammonia के बनने की दर निकालो अब अच्चो आप लोग खुद से try करो प्लीज एक बार क्या पूछ रहा है ये पूछ रहा है ये भी तुम्हें मिल गया है ठीक है इसको इसके equal रख लो तब भी answer हो आजाएगा कर लोगे ना तो ऐसा करता हो इसके इसके equal रख देता हूँ मैं चलो वीडियो पॉस करो try करो कुछ नहीं करते हो तुम लोग पता नहीं कॉफी पेन देके बैठते भी हो या खाली ऐसी वीडियो देखते हो कॉलेज वाले बच्चे ऐसी है ना देल्टा कंसेंट्रेशन ओफ एंटू अपॉन देल्टा टी ठीक है इसके सांथ ले लिया मैंने अब क्या पूछ रहा है आप से ये पूछा जा रहा है तो इस टू को क्रॉस मल्टिप्लाई में बेच दीजिए क्या हो जाएगा बताओ देल्टा कंसेंट्रेशन ओफ एंच थी डेल्टा टी टू इंटू दिस इसकी वैल्यू क्या थी बताओ क्या थी वन बाई थर्टी थी सायद वन बाई थर्टी थी ना तो कितना आगे है वन अपॉण फिफ्टीन मोल लीटर इन्वर्स सेक्ड इन्वर्स देख लो जी क्लियर हो गया अब तो कर लोगे ना ठीक है तो एक कोश्चन और है हमारे पास एक प्लस टू बी गिप थ्री सी एक रियक्शन दे रखे है आपको ठीक है एक ए घटने की दर ठीक है एक ए घटने की दर कितनी है प्लस टू पावर माइनस फाइब मोल लीटर इन्वर्स सेक्ड इन्वर्स है समझ माया ये एक ही घटने की दर दे रिखिया वो कर रहे बी के घटने की दर और सी के बनने की दर ज्याद करो सिंपल है यार अब मुझे लगता भी नहीं कि अब मुझे कराने चाहिए कुश्यन अब तो आगिया होगा ना आपको देखो नहीं आया तो तो पहले तो आपको क्या लिखना है इसका rate of reaction लिखना है अभी के दर लिखनी है बच्चो ठीक है अभी के रिया की दर निकालनी है क्या निकाल होगा है बताव माइनस डेल्टा कंसेंट्रेशन आफ ए अपॉन डेल्टा टी इक्वल्स टू माइनस वन बाई टू डेल्टा कंसेंट्रेशन आफ बी अपॉन डेल्टा टी प्लस वन अपॉन त्री डिल्टा कंसेंट्रेशन ओफ सी अपॉण डिल्टा टी यह दीखी तो यह आपने के लिए कि दर इसको बोलते है रेट आफ रियक्शन ठीक है यह निकाल दिया आपने अब आपसे कहा रहा है एक घटने के दर मतलब यह वाला वैल्यू आपको दे रखा है है ना और बी के घट डिल्टा टी माइनस वन बाइट लू एक दी अपॉण डिल्टा टी तो कह रहा है बी के घटने के दर मतलब आपको यह पूछा जा रहा है इसको क्रोस मल्टिप्लाइमेल दिदे दीजह ठीक है माइनस का दो बता दिया थुम्हें घटने के और बढ़ने से हैं ठीक है तसको को शिफ्ट कर दिया तो क्या जाएगा बताओ डेल्टा कंसेंट्रेशन ओब बी अपॉन डेल्टा टी इक्वरस्टू क्या जाएगा टू इन्टू इसकी बैद लगदू कितनी है 5 सा कितना था पॉइंट हां गया है 10 इस टू पावर माइनस 5 मोल लीटर इनवर्स सेकंड इनवर्स यह लोगी आगया अंसर चुटकियों में अंसर आ गया चलो हडा है इसको यह देखो यहां देख लो जलो दूसरा पूछ रहे हो अब वो करा सी के बनने की दर प्लस है तो बनने की दर आप इसको इसके साथ ले लो तो क्या आगा डेल्टा कंसेंट्रेशन आप सी अपॉन डेल्टा टी इक्वल्स टू प्लस सुरी अब प्लस मैं रहता हो थ्री को क्रॉस मल्टिम्लाएं भीज दीजिए थ्री इंटू डेल्टा कंसेंट्रेशन आफ एपॉन डेल्टा ती थ्री इं सांसर आ गया क्या टेंसर ने वाई समय कोई टेंसर नहीं एए अधिक है चलो एक रेंच जे रहा हूं अब मैं समस्भाइक नहीं किरोंग आगे servirτοफिक में चलते हैं तो इस cushion को आप खुछस से ट्राइब करें लास्ट है देखो बच्चो तो यह नहीं आपका सामने कोश्यन क्या है कोश्यन बताओ देखतो रहा है थोड़ा सा ठीक है लिखा है रियक्शन दे रखिए 2N205 अच्छा यहां पर थोड़ा शाइन आ गया ठीक है बच्चों यह 2N205 दे रखा है यहां लिख दें दुबारा से 2N205 गिब्स 4N02 प्लस O2 यह दे रखा है ठीक है 2N205 गिब्स 4N02 प्लस O2 क्या कह रहा है अन02 के बनने की दर यह दे रखा है आपको यह और यह पूछ रहा है तो कुछ नहीं करना सबसे पहले आपको rate of reaction अभी दर निकाल नहीं है minus 1 by 2 delta concentration of N2O5 upon delta T equals to plus 1 upon 4 delta concentration of NO2 upon delta T equals to plus delta concentration of O2 upon delta T ठीक है जी यह रहा है आप बताएं क्या होगा क्या दे रखा है आपको ओटू के बनने की दर तथा N2O5 के कभोनी की दर निकाल नहीं हो जबकि NO2 यह दे रखा है बच्चों आपको यह वाला data आपके पास है एक बार यह पूछ रहा हो पूछा तो एक बार इसको इसको इसक साथ इधर तो क्या निकालना है और टू के बनने की दर और N2O5 यह लो इसको गड़ते हैं क्या आएगा delta N2O5 upon delta T equals to cross multiply में जाएगा तो 2 upon 4 delta concentration of NO2 upon delta T यह क्या है का 1 by 2 delta concentration of NO2 इसकी value रख दो न कितनी है 2 है mole, liter inverse, second inverse तो कितना आगया है 1 mole, liter inverse और second inverse आगया है समझ माया है? उदर आजाओ, इदर आजाओ जी अब यहाँ पर क्या है लफड़ा भाई? यहाँ पर यह पूछ रहा है O2 upon delta T क्या है? 1 by 4 into this इसकी value कितनी है? 2 into 10, sorry 2 mole, liter inverse, second inverse 1 by 2 आगया, 0.5 mole, liter inverse, second inverse ठीक है? यही आजागा ना, 1 by 2, 1 by 2 को किलेक सकते है 0.5 बोलो, कोई दिकत? कोई दिकत नहीं, very simple है, ठीक है? गरम बहुत हो रहा है चले, तो इतना समझ माया, कहीं पर समझ ना आए, तो बच्चों आप time mention करें, आपर comments में, ठीक है? तो मैं आपको उसका reply दूँगा ओके? चले, अब मिलते हैं कुछ नए topics के साथ, numerical खताब बहुत कर लिया, ठीक है?